फ्रेंड्स, ये है मेरा तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा अक्सर विंटर्स में, यानी कि जब बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ रही होती है, ऐसे में तुलसी का पौधा हमारा सूख जाता है, हमारा तुलसी का पौधा अक्सर मर जाता है। तो आज मैं दो चार चीज़ें आपको बताऊंगी जिन्हें अगर आप करेंगे तो आपका तुलसी का पौधा कभी भी विंटर्स में सूखेगा नहीं और तुलसी का ये पौधा आपका अच्छे से विंटर्स में भी सर्वाइव करेगा। तो सबसे पहली चीज़, इस तरह की जो मंजरियाँ होती हैं तुलसी में, उसे विंटर्स आते ही आपको कट कर देना है और कट करके हटा देना है। इन मंजरियों को फेंकना नहीं है, इसे आप चाय में यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी हेल्दी होती है। इन मंजरियों को कट करने के बाद जो दूसरा काम करना है वो है कि आपको तुलसी के पौधे में विंटर्स में बिल्कुल भी ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। दिन और अगर सनलाइट की बात करूँ तो दिन की पूरे दिन की धूप देनी है। उसके बाद जैसे ही शाम होती है आपको अपने तुलसी के पौधे को किसी कवर्ड जगह पर रख देना है, नहीं तो किसी सूती कपड़े से अपनी तुलसी को ढक देना है, जिससे विंटर्स में गिरने वाला जो कोहरा होता है, फॉग होता है, वो तुलसी की पत्तियों पर ना पड़े। अगर वो तुलसी की पत्तियों पर कोहरा पड़ता है तो तुलसी की पत्तियां जो हैं वो मैरून या ब्राउन कलर की होने लगती है और धीरे धीरे तुलसी का पौधा आपका मर जाएगा। तो आपको बस इतना करना है कि अपने तुलसी के पौधे को कोहरे से बचाना है। शाम होते ही उसे किसी कवर्ड जगह पर रख दीजिए, नहीं तो किसी सूती कपड़े से आप अपनी तुलसी को ढक दीजिए। ओवर वाटरिंग ना करिए और सारा दिन की अच्छी धूप देंगे तो आपका तुलसी का पौधा विंटर्स में बिल्कुल भी नहीं सूखेगा और बहुत ही अच्छे से सरवाइव करेगा। तो फ्रेंड्स, आप ये तीन चार काम अपने तुलसी के पौधे में ज़रूर करिए और आपका भी के भी सारे तुलसी के पौधे विंटर्स में भी बहुत अच्छे सरवाइव करेगा और बिल्कुल भी सूखेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, अगर इस तरह से आप अपनी तुलसी की केयर करेंगे तो आपका पौधा हमेशा हरा भरा रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करिएगा, ताकि मेरे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, अब मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, happy gardening to all.